Hello friends, I am Harish Dembla from Accurate Fortune Astrology. मिथुन लगन में थोड़ा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यदि गुरुदेव द्वादश भाव में आ जाएँ तो हमें क्या फल देंगे। देखिए दोस्तों, द्वादश भाव का संबंध व्यय से है, लॉस से है, एक्सपेंसेस से है, एक अकेलेपन से है, आइसोलेशन से है, सॉलिट्यूड से है और मोक्ष से है, बेड प्लेजर से भी है और उन सब जगहों से है जो डिस्टेंट प्लेसेस हैं, यानी कि फॉरेन लैंड है, फॉरेन लैंड से भी द्वादश भाव का संबंध है। और यहाँ पर इंसान काफी अकेला फील करता है अगर लगन का स्वामी भी द्वादश भाव में आ जाए तो। मैलेफिक हाउस है और एक दूर को दर्शाता है, बहुत लंबी दूरी, ओवरसीज। अब यहाँ पर जो Jupiter है, Jupiter यहाँ पर सेवंथ हाउस का लॉर्ड है और टेंथ हाउस का लॉर्ड है। अगर हम सेवंथ हाउस को डिकोड करते हैं तो सेवंथ हाउस का संबंध है हमारी पर्सनल लाइफ से और, और पार्टनरशिप से। अगर हम बिजनेस करते हैं तो पार्टनरशिप से। तो अगर सेवंथ हाउस का लॉर्ड द्वादश भाव में चला जाए तो यहाँ डेफिनेटली हमारे जो संबंध हैं पत्नी के साथ, उनमें कुछ ना कुछ दूरी जरूर रहेगी। फिजिकल दूरी भी हो सकती है, इमोशनल या मेंटल डिस्टेंस भी ये वाली placement बना सकती है। तो इसका मतलब अगर दूरी रहेगी तो रिलेशंस में कुछ ना कुछ डेफिशिएंसी रहेगी, कमी रहेगी। और अगर द्वादश भाव में Jupiter के साथ कोई मैलेफिक प्लैनेट बैठ जाए या सातवें घर की कंडीशन वैसे खराब हो जाए तो सातवें घर का प्लैनेट भी द्वादश में चला गया और सातवां घर भी अफ्लिक्टेड है, तो यहाँ डाइवोर्स के चांसेस भी बनते हैं। <clears throat> यानी कि कोई छठे घर का स्वामी सातवें में बैठ जाए, आठवें का सातवें में बैठ जाए, या फिर आ, कोई मैलेफिक एनर्जी हो सेवंथ हाउस में, कोई केतु मंगल बैठ जाए, राहु मंगल बैठ जाए, शनि सूर्य बैठ जाए, कोई भी यानी कि दो एनिमी प्लैनेट्स बैठ जाए और गुरु जो कि लॉर्ड है सेवंथ हाउस का, वो भी वो तो चला ही गया, उसकी हम चर्चा ही कर रहे हैं, तो यहाँ पर डाइवोर्स के चांसेस बन जाते हैं। यहाँ पर अगर सातवां घर एफ्लिक्टेड नहीं है तो फिर ऐसा भी होता है कि कभी-कभी लाइफ में ऐसे हालात बन जाते हैं जिसमें पति या पत्नी एक दूसरे से अलग रहेंगे ड्यू टू प्रोफेशनल कंपल्शंस, यानी कि आपका पति किसी दूसरी स्टेट में काम करता है, दूसरे कंट्री में काम करता है, या आपकी पत्नी करती है, आप कहीं रह रहे हो, हस्बैंड कहीं रह रहा है, तो ऐसे भी संबंध बनते हैं। और ये जुपिटर की दशा अंतर्दशा में ज्यादा रहेगा। व्यय का संबंध है लॉस से, यानी कि कहीं ना कहीं जब भी इस घर में कोई प्लैनेट आता है तो उस घर का नुकसान जरूर होता है, व्यय जरूर होता है, एक्सपेंस जरूर होता है। व्यय जरूरी नहीं खर्चे का व्यय हो, उस घर का व्यय हो जाता है, उस घर से जो भी सिग्निफिकेंस निकलता है उसका व्यय हो जाता है। तीसरे घर का संबंध अगर बारहवें से हो जाए तो हमारी मेहनत का, हमारे पराक्रम का व्यय हो जाता है। और बारहवें घर का संबंध हेल्थ से भी है, हेल्थ में भी डिफिशियंसी बारहवां घर दे देता है। लगन का स्वामी अगर बारहवें घर में आ जाए तो बीमारी से संबंध हो जाएगा। आठवें घर का स्वामी अगर बारहवें में बैठ जाए इंसान किसी भी नेटिव के चार्ट में, तो बीमारी के साथ साथ हॉस्पिटलाइजेशन का भी योग बन जाता है, क्योंकि हॉस्पिटलाइजेशन का घर भी बारहवां है। तो कहने का मतलब ये है कि बारहवां घर कुछ ना कुछ डेफिशिएंसीज तो देता ही देता है। अब यहां पर सातवें घर से हम बिजनेस भी देखते हैं। अब यहां हमारे जो पार्टनर्स हैं उनसे हमारा कुछ ना कुछ डिस्टेंस रहेगा, एक अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम रहेगी, हमारे बिजनेस में खर्चे बढ़ सकते हैं, हमारी ट्रैवल बढ़ सकती है, हमारा कोई पार्टनर है उसकी तबीयत खराब रह सकती है, पर्सनल पार्टनर की भी हेल्थ खराब रह सकती है यहाँ पर, यानी कि स्पाउस की। तो ये सारे चीज़ें यहाँ से निकल के आती हैं। और कभी-कभी हमारा जो स्पाउस है वो विदेश में जाके सेटल हो सकता है और या विदेश में काम कर सकता है, या ट्रैवल्स वगैरह ज़्यादा रह सकती हैं उसकी लाइफ में। आ, ये भी यहाँ पर निकलता है क्योंकि फॉरेन कंट्री का संबंध है उसमें, और भी एक आध योग होना चाहिए तभी ऐसे फल मिलते हैं। अब देखिए दसवें घर का स्वामी भी है गुरु। दसवें घर का अगर स्वामी बारहवें में बैठ जाए तो बारहवें घर का संबंध फॉरेन लैंड से है। तो कहीं ना कहीं आदमी जब तक फॉरेन रिसोर्सेज से कनेक्ट नहीं करता, चाहे वो फॉरेन कंट्रीज हो, चाहे वो फॉरेन रिसोर्सेज हो, चाहे वो फॉरेन के लोग हों, चाहे वो फॉरेन की कंपनी हो, मल्टीनेशनल कंपनीज हो, जब तक ऐसे किसी रिसोर्स से आदमी संबंध नहीं बनाता तब तक उसकी ग्रोथ जो है वो ज़्यादा अच्छी नहीं होती, क्योंकि बारहवें घर के सिग्निफिकेंस से ही आपने पैसा कमाना है। आपका कैरियर बारहवें घर से कनेक्ट हो गया, अब यहाँ पर अगर आप बारहवें घर से कनेक्शन नहीं बनाते तो फिर आपके कैरियर का नुकसान रहेगा, आपको स्ट्रगल ज्यादा रहेगा, रिजल्ट्स कम मिलेंगे, स्लो ग्रोथ रहेगी, टेंशन रहेगी, खर्चे ज्यादा रहेंगे। गुरु वैसे भी फाइनेंस का मालिक है, यानी कि मैक्रो फाइनेंस देखता है, तो कुछ ना कुछ यहाँ पर खर्चे भी ज्यादा रहेंगे। वाइफ की वजह से खर्चे हो सकते हैं, बीमारी की वजह से खर्चे हो सकते हैं, अगर आप बिजनेस में हैं तो पार्टनरशिप फर्म में खर्चे ज्यादा हो सकते हैं, तो उसकी वजह से आपकी परेशानियाँ यहाँ रहेंगी, क्योंकि this is a bad placement. और सोशल स्टेटस भी आपका बहुत प्रॉमिसिंग नहीं होगा। सोशल स्टेटस इसलिए प्रॉमिसिंग नहीं होगा, दसवें घर का लॉर्ड लॉस के घर में बैठ गया, दसवां घर सोशल स्टेटस का है, तो हाँ, आप अगर फॉरेन कंट्री में कुछ लोगों से कनेक्टेड हैं तो वहाँ पर आपका अच्छा स्टेटस माना जाएगा। अब देखिए, दो नंबर राशि यहाँ पर है बारहवें घर में इस लगन में। दो नंबर राशि है परिवार की और वेल्थ की और स्पीच की, तो दो नंबर राशि शुक्र की राशि है, तो यानी कि हम थोड़ा सा कभी-कभी यहाँ पर प्लेजर्स, कार्नल प्लेजर्स में भी घुस जाते हैं, मतलब ब्लड, मतलब बेड प्लेजर्स की तरफ, यानी कि सेक्स सेंसुअलिटी की तरफ भी ये पोजीशन ले जा सकती है हम। अगर शुक्र भी एग्जॉल्टेड हो जाए इस चार्ट में तो फिर यहाँ पर संबंध हमारे कुछ गलत बन सकते हैं, हम एडिक्शन में भी आ सकते हैं, कोई ना कोई ड्रिंक्स में, कोई ना कोई किसी ना किसी एडिक्शन में आ सकते हैं। और हमारा परिवार के ऊपर भी खर्चा ज्यादा हो सकता है, यानी कि पेरेंटल फैमिली पे, क्योंकि दो नंबर राशि पेरेंटल फैमिली की राशि है। ऐशो आराम पे भी हो सकता है, लग्जरीज में हो सकता है, कंफर्ट पे हो सकता है, ट्रैवलिंग में हो सकता है, इस तरह के खर्चे भी हमारी लाइफ में हो जाते हैं। और दसवें घर का संबंध है हमारे पिता की वेल्थ से, हमारे पिता की वेल्थ से, तो यहाँ पर पिता की वेल्थ में थोड़ी दिक्कत रहेगी, यानी कि पिता की वेल्थ में कुछ ना कुछ नुकसान रहेंगे। पिता की फैमिली से दसवें घर का भी संबंध है, तो हमारा थोड़ा कनेक्शन पिता की फैमिली से भी कम रहेगा, कुछ ना कुछ डिस्टेंसेस बने रहेंगे। और दो नंबर का संबंध है स्पीच से, जो यहाँ राशि है, तो हमारा स्पीच वगैरह अच्छी होगी, हम बड़े वाइज होंगे, हम फिलोसफिकल हो सकते हैं, यहाँ पर वाइज हो सकते हैं, चैरिटी में भी जा सकते हैं हम, अगर कोई ऐसा संबंध बन जाए, क्योंकि यहाँ पर हम स्पिरिचुअलिटी का भी ये हाउस है बारहवां घर, सिर्फ बुरी चीजों का नहीं है। अगर हमारा सूर्य जैसा प्लैनेट नौवें घर में आ जाए या लगन का स्वामी जो है बुध वो नाइन्थ हाउस में आ जाए, तो डेफिनेटली यहाँ स्पिरिचुअलिटी में भी हम काफ़ी एडवांसमेंट में जा सकते हैं। फॉरेन की सेटलमेंट तो ये दे ही सकता है ये प्लैनेट हमें, लेकिन फॉरेन की सेटलमेंट के लिए एक कम से कम योग का होना और ज़रूरी है, यानी कि शुक्र का चौथे घर में बैठना या नाइन्थ हाउस में बैठना फॉरेन की प्लेसमेंट दे सकता है। राहु का बारहवें घर में बैठना या चौथे घर में बैठना भी फॉरेन की प्लेसमेंट दे सकता है। आठवें घर में भी अगर राहु बैठ जाए वो भी दे सकता है इस प्लेसमेंट के साथ। तो एक और योग कोई भी अगर इस तरह का हो तो फॉरेन की सेटलमेंट भी हमें मिल सकती है। हम अपने स्पाउस के माध्यम से भी फॉरेन की प्लेसमेंट ले सकते हैं। और यहाँ थोड़ी सी हमारी फिलोसफिकल व्यू इसलिए हो जाएगा, इसका बारहवें घर का संबंध आइसोलेशन से है, स्पिरिचुअलिटी से है, और Jupiter जो है ये तो कारक ही है स्पिरिचुअलिटी का, तो ये हमें फिलोसफिकल भी बना सकता है, स्पिरिचुअल भी बना सकता है, इमेजिनेटिव भी बना सकता है, और कुछ राइटिंग वर्क में भी हम अच्छा काम कर सकते हैं। हमारी विजडम जो है कहीं ना कहीं इमेजिनेशन में यूज हो सकती है, काम कर सकती है, और जितने भी क्रिएटिव वर्क है, इमेजिनेटिव वर्क है, उसमें हम काम कर सकते हैं। और हमारी पत्नी भी काफ़ी, या पति, पति या पत्नी दोनों काफ़ी इमेजिनेटिव हो सकते हैं और थोड़ा सा शौकीन हो सकते हैं, थोड़ा लग्जरीज में, कंफर्ट्स में रहने की उनकी आदत हो सकती है। लेकिन हेल्थ को ले अगर माना जाए तो हेल्थ के लिए ये पत्नी की हेल्थ में थोड़ी बहुत परेशानी देगा या पति पत्नी के रिश्तों में थोड़ी सी डिस्टेंस पैदा कर देगा। तो this is not a good placement as far as relationship is concern with your spouse. अब दोस्तों यहाँ पर बैठा हुआ Jupiter, बारहवें घर में बैठा हुआ Jupiter हमारे चौथे घर को देखेगा पांचवीं दृष्टि से। चौथे घर से रिलेटेड चीजों में अच्छे ही फल देगा। हालाँकि Jupiter एनिमी साइन में बैठा है, लेकिन दो नंबर साइन हमारे परिवार का साइन है और वेल्थ का साइन है, तो यहाँ आदमी पैसे वैसे तो कमाता है।
और आदमी प्रॉपर्टीज वगैरह को भी अच्छे से हैंडल करेगा फोर्थ हाउस पे जब उसका एस्पेक्ट आएगा तो। और जुपिटर की जो सातवीं दृष्टि है वो छठे घर पे पड़ेगी। तो छठे घर में यहाँ पर आठ नंबर राशि है मंगल की, तो थोड़ा प्रॉपर्टी मैटर्स में भी इंसान इंटरेस्ट लेगा और थोड़ा सा कहीं डिस्प्यूट्स, लिटिगेशन, ये वाली सारी चीज़ें भी एक्टिवेट हो सकती हैं। अगर सातवां घर अफ्लिक्ट हुआ तो फिर ये डिस्प्यूट्स या ये एक्टिवेट हो सकते हैं। अगर मंगल की कंडीशन खराब हुई तो फिर प्रॉपर्टी रिलेटेड विवाद हो सकते हैं आपकी लाइफ में। और कुछ बीमारी का तो हमने पहले ही बोला, छठा घर बीमारी का भी है, छठा घर एनिमीज का भी है, कुछ ना कुछ आपके अपोनेंट्स या एनिमीज वगैरह भी एक्टिवेट हो सकते हैं यहाँ पर। और मंगल देव की जो नौवीं दृष्टि है वो आठवें घर पे रहेगी। आठवां घर भी कॉम्प्लिकेटेड है, वहाँ दस नंबर राशि पड़ी हुई है, वहाँ से भी कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल्स रहेंगे। तो आपने देखा कि गुरु की जो दृष्टियाँ हैं, चौथे घर पे हम इतने बुरे रिजल्ट्स नहीं देखते, लेकिन छठे और आठवें घर को भी यहाँ बैठा हुआ गुरु एक्टिवेट कर देगा। तो वो भी दृष्टियाँ हमारी लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स, कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल्स, कुछ ना कुछ डेफिशिएंसीज, कुछ ना कुछ फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटीज, ये वाली चीज़ें क्रिएट करेंगी, कुछ ना कुछ बीमारी। अब देखिए जुपिटर यहाँ पर तीन नक्षत्र है। पहला नक्षत्र कृतिका नक्षत्र जो सूर्य देव का है, उसके तीन चरण यहाँ है। पहले, दूसरा, तीसरा, चौथा, दूसरा, तीसरा, चौथा चरण यहाँ है, दस डिग्री तक है वो। अगर जुपिटर कृतिका नक्षत्र में है तो फिर आप सूर्य की प्लेसमेंट को जरूर देखिए। यहाँ पर आपने दो चीजें करनी है, एक तो शुक्र की प्लेसमेंट देखनी है और एक सूर्य की प्लेसमेंट देखनी है अगर जुपिटर कृतिका नक्षत्र में है तो। अगर ये दो प्लेसमेंट आपको अच्छे घरों में मिल गई, यानी छठे, आठवें, बारहवें में या नीच में ना हुई, तो फिर यहाँ पर बैठा हुआ गुरु बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा आपको। अगर इन दोनों में से एक प्लेसमेंट अच्छी हुई तो मीडियम रिजल्ट्स देगा, यूँ मान के चलो। और अगर दोनों ही प्लैनेट्स अच्छे बैठे हुए तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा, बुरे बैठे हुए तो फिर यहाँ पर स्ट्रगल ज्यादा रहेगा, फिर आदमी का स्ट्रगल रहेगा पर्सनल लाइफ में भी, प्रोफेशनल लाइफ में भी। ग्रोथ बहुत मुश्किल से होगी। और दूसरा नक्षत्र यहाँ मिलता है रोहिणी नक्षत्र, बहुत अच्छा नक्षत्र है, सारे गुरु के मित्र नक्षत्र हैं यहाँ पर। गुरु कृतिका में भी अच्छा काम करता है, रोहिणी में भी अच्छा काम करता है, और मृगशिरा तीसरा नक्षत्र है उसमें भी अच्छा काम करता है। अब देखिए रोहिणी नक्षत्र में अगर जुपिटर आ जाए तो चंद्र की प्लेसमेंट से आपको पता लगेगा कि ये जुपिटर किस तरह से आपकी लाइफ को चलाएगा।
दो इंपॉर्टेंट हाउसेज हैं जुपिटर को, आपकी पर्सनल लाइफ का भी हाउस है और आपकी प्रोफेशनल कैरियर का भी हाउस। अगर ये रोहिणी नक्षत्र में है तो मून की प्लेसमेंट अच्छी होना बहुत जरूरी है आपके चार्ट में, और वीनस तो अच्छा होना ही चाहिए। अगर ये दोनों प्लैनेट्स अच्छे घरों में बैठे हुए हैं तो यहाँ जुपिटर आपको अच्छे रिजल्ट्स देगा। और तीसरा नक्षत्र यहाँ मिलता है मृगशिरा, मंगल देव का नक्षत्र है, जो आपको काफी एम्बिशियस बनाता है, काफी भाग भाग दौड़ में रखता है। अगर यहाँ मृगशिरा नक्षत्र में जुपिटर है तो फिर मंगल की प्लेसमेंट भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो based on the placement of nakshatra lord you have to decide कि आपको किस तरीके से ये जुपिटर फल देगा। अगर बहुत ही ऑस्पिशियस हाउसेज में नक्षत्र का लॉर्ड बैठा हुआ है तो फिर डरने की कोई बात नहीं है, चीजें बहुत अच्छी चलेंगी, मैरिड लाइफ भी संभली रहेगी। अगर केंद्र या त्रिकोण में नक्षत्र का लॉर्ड बैठ गया और शुक्र भी अच्छा बैठा हुआ है, फिर कोई यहाँ पर वैवाहिक जीवन में कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। थोड़ा बहुत तो देखो असर रहता ही है उस हाउस का, बारहवें घर का, लेकिन आपकी लाइफ चलेगी। और अगर शुक्र की प्लेसमेंट भी खराब हुई, नक्षत्र के लॉर्ड की प्लेसमेंट भी खराब हुई, फिर यहाँ पर आपको स्ट्रगल रहेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपने इस प्लेसमेंट को एनालाइज करना है और बड़ा क्लोजली एनालाइज करना है। बड़ी डिटेलिंग में हमने आपको बता दिया है। हर चार्ट में अलग तरीके से फल मिलेंगे इस प्लेसमेंट, हर चार्ट में। आप 10 चार्ट उठा के देखोगे, 10 चार्ट में डिग्री भी अलग होगी, आस्पेक्ट भी अलग होगा। देखिए जो हमने आपको सातवें घर की कंडीशन बताई है वो भी अलग होगी, नक्षत्र भी अलग होगा, नक्षत्र का लॉर्ड की प्लेसमेंट भी अलग होगी, शुक्र की प्लेसमेंट भी अलग होगी। ये सिर्फ आप ये मत देखिए कि यार मेरी गुरु की प्लेसमेंट बारहवें घर में है तो जो वीडियो में मैंने सुना वो चीजें नहीं, आपको इसको एनालाइज करना है कि आपको किस तरीके से रिजल्ट्स मिलेंगे बेस्ड ऑन द इंटरप्रिटेशन जो हमने आपको दी है, उसमें सारी चीजें देखनी है आपने। तो दोस्तों this is all for the day. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। If you are liking our videos please try to subscribe our channel. If you want to take a consultation from us, you can drop a WhatsApp message on our mobile number, we'll respond to you. और पर्सनल कंसल्टेशन भी आप किसी भी चीज़ के बारे में ले सकते हैं हमसे। Thank you very much once again. Take care of yourself and your family. We'll see you soon. Goodbye.